दोस्तों, बॉलीवुड के superstar Salman Khan show Bigg Boss 16 के हालिया एपिसोड में ये देखा गया है कि निमृत कौर इस सीजन की फाइनलिस्ट बन गई है। इसके अलावा मंडली के सदस्यों के बीच भी खटपट नजर आई। जैसे जैसे ये शो अपने अंजाम के करीब आ रहा है वैसे वैसे सभी कंटेस्टेंट अपना गेम खेलने लगे हैं। बीते एपिसोड में घर में नॉमिनेशन का टास्क हुआ। इस दौरान घर वाले दो ग्रुप में बट गए, जहां एक तरफ priyanka chahar choudhary और archana gautam और salin bhanot थे, तो वहीं दूसरी तरफ shiv thackeray, MC Stan और सुम्बुल तौकीर थी। अंतिम में सदस्य मंडली के सदस्य इस हफ्ते घर से बेघर होने के लिए nominate हो जाते हैं और priyanka के ग्रुप के सदस्य फिनाले वीक में पहुंच जाते हैं। आपको बता दें कि फिनाले वीक में पहुंचते ही archana gautam की खुशी सातवें आसमान पर पहुंच चुकी थी। जी हाँ दोस्तों, वो पूरे घर में डांस करने लगी। साथ ही priyanka chahar choudhary भी उनके साथ ठुमके लगाती हैं। दोनों का ये अंदाज फैंस को काफ़ी पसंद आ रहा है। वहीं मंडली के सदस्यों के बीच दरार पड़ गया है। सुम्बुल की वजह से ही मंडली nominate हुई है, इसीलिए अब वो किसी से बात नहीं कर रही है। ऐसे में शिव और स्टैन उन्हें मनाने जाते हैं, लेकिन वो किसी से बात नहीं करना चाहती है। इस हफ्ते सुम्बुल घर से बेघर हो सकती हैं। shiv thackeray और priyanka chahar choudhary किसी न किसी वजह से इंटरटे इंटरनेट पर ट्रेंड करते रहते हैं। बिग बॉस 16 में आने के बाद दोनों की लोकप्रियता काफ़ी बढ़ गई है, जहां कई लोगों का मानना है कि priyanka chahar choudhary इस सीजन की विनर बनने वाली है, तो वहीं कई लोग shiv thackeray को विनर के रूप में देख रहे हैं। अब फिनाले के दिन ही पता चलेगा कि बिग बॉस 16 की ट्रॉफी कौन उठाता है। धन्यवाद। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। हम आपको ऐसे ही नए अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।